जय हिंद दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं इन चार सवालों की। दोस्तों, इन चारों सवालों के जो आंसर हैं वो हमें अलग-अलग मिलते हैं। मैं दोस्तों आज आपको इस क्लास में ये बताने वाला हूं कि मेरे भाई, जब आपको दो चीजों की तुलना करनी होती है तो आप इनकी तुलना कैसे करते हैं। इन सभी के आंसर अलग-अलग आएंगे। आज के बाद ये चीजें आपको कभी परेशान नहीं करेंगी। बस आप मेरी बातों को गौर से सुनिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा। अब आप कॉपी पेन को साइड रख दीजिए और दोस्तों मेरी बात को गौर से सुनिएगा। ध्यान बोर्ड पे कीजिएगा दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, पहला सवाल लिखा हुआ है कि भाई 20 50 का कितना प्रतिशत है। दोस्तों इस बात का मतलब ये है कि भाई हमने 20 की तुलना 50 के साथ करनी है। मैं मानता हूं कि आपको ये चीजें आती हैं, आसान लगती हैं, लेकिन जब लैंग्वेज का बदलाव होता है तब आप फंस जाते हैं। इसलिए आप मेरी बात को गौर से सुनिएगा, समझिएगा। आज के बाद ये चीज जिंदगी में दोबारा आपको कभी परेशान नहीं करेगी, सच बता रहा हूं दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। अब आप दो मिनट के लिए कॉपी पेन को साइड रख के मेरी बात को गौर से समझने का प्रयास करें। दोस्तों मैं आपको यह सिखाना चाहता हूं कि भाई दो चीजों की जब तुलना करनी होती है तो हम कैसे करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको दो बातें बताऊंगा। ये दो बातें अगर आप ध्यान रखेंगे तो जिंदगी में कंपैरिजन करना सीख जाएंगे और ऐसे सवाल को कभी भी गलत नहीं लिखेंगे, हमेशा सही लिखेंगे। ध्यान से सुनिएगा मेरे भाई। जब भी हम दो चीजों की तुलना करते हैं तो आप एक छोटी सी बात ध्यान रखिएगा, आप एक छोटी सी बात ध्यान रखिएगा कि जिसके बारे में पूछा जाता है, जिसके बारे में पूछा जाता है, जिसके बारे में पूछा जाए, जिसके बारे में पूछा जाता है दोस्तों, उसको तो हम उठा के ऊपर लिख देते हैं। और दोस्तों जिसके साथ तुलना करनी होती है, जिससे तुलना करनी होती है, उसको उठा के हम नीचे लिख देते हैं। दो बातें हैं दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। जिसके साथ तुलना करनी होती है वो चीज तो नीचे लिखी जाती है, और जिसके बारे में पूछा जाता है या कहा जाता है उसको हम ऊपर लिखते हैं। जैसे ये सवाल है, ये दूसरा तरीका भी बताऊंगा, दूसरी बात भी समझाऊंगा, पहले एक बात अच्छे से क्लियर कीजिए। जैसे लिखा हुआ है कि भाई पचास, सॉरी, बीस पचास का कितना प्रतिशत है। अब देखो सवाल को पढ़ो, बीस पचास का कितना प्रतिशत है, मतलब वो बीस के बारे में पूछ रहा है। तो दोस्तों आप बीस को ऊपर लिख दीजिए। कहता है पचास का तुलना किसके साथ करनी है, पचास के साथ, तो पचास को नीचे लिख दीजिए और मेरे भाई percentage के लिए गुणा कर दीजिए सौ से।
मैंने क्या कहा दोस्तों, जिसके बारे में पूछा जाएगा उसको हम ऊपर लिख देंगे, जिससे तुलना करनी होगी उसको हम नीचे लिख देंगे और मेरे भाई गुणा कर देंगे सौ से। दोस्तों 50 से इसको कैंसिल करेंगे दो बार में तो 20 की दो में गुणा करने पर इस सवाल का अपने को जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा मेरे भाई 40 परसेंट। अब दोस्तों कई बार सवाल की लैंग्वेज ऐसी होती है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार किसके बारे में पूछा है, किससे हमने तुलना करनी है। तो दूसरी बात आप ध्यान से सुनिएगा, अगर दोस्तों आप कभी भी कंफ्यूज हो जाएँ कि भाई किससे तुलना करनी है और मेरे भाई किसके बारे में पूछा गया है, तो आप बिल्कुल भी ना डरें। आप एक छोटी सी बात का ध्यान रखें दोस्तों, तुलना करते समय जिन संख्याओं के साथ का और से लिखे हुए होते हैं उनको हमेशा उठा के नीचे लिखते हैं। बस ये बात गांठ बाँध लीजिए कि दोस्तों जिन संख्याओं के साथ तुलना करते समय जब दो चीजों का कंपैरिजन होगा तो उनकी तुलना करते समय जिनके साथ का और से आएँगे उनको उठा के हम हमेशा कहां लिखेंगे, नीचे लिखेंगे। बस इतनी सी बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, सुनिएगा। देखो ये सवाल है, आप मेरे को <laughs> बताओ कि भाई इसमें किस संख्या के साथ का और से में से कोई शब्द आया है। आप बोलेंगे सर का दिखाई दे रहा है और 50 के साथ दिखाई दे रहा है। तो बस दोस्तों ये ध्यान रखिएगा कि ये 50 नीचे आएगा, 20 ऊपर आएगा और प्रतिशत के लिए गुणा कर देंगे 100 से, 50 से काट देंगे दो बार, आंसर अपने को कितना मिलेगा दोस्तों, 40 परसेंट मिलेगा। मैंने दो बातें बताई हैं। पहली बात, जिसके साथ तुलना होगी वो नीचे आएगा, जिसके बारे में पूछेगा वो ऊपर आएगा और percentage के लिए गुणा सौ करते हैं। अगर ये बात आप नहीं समझ पाए तो आप एक छोटा सा काम कीजिएगा कि तुलना करते समय जिन संख्याओं के साथ का और से दिखाई दे उनको हमेशा नीचे लिख दीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। चलिए अब हम चारों सवालों को सोल्व करते हैं, देखिएगा दोस्तों। पहला सवाल था, पहला सवाल मैं आपको बता चुका हूं, फिर भी हम लिख देते हैं एक बार कि भाई 20 50 का कितना प्रतिशत है, मतलब 20 के बारे में पूछा गया है, 20 ऊपर लिख देंगे, 50 का 50 नीचे लिख देंगे, percentage के लिए 100 से गुणा कर देंगे, तो भाई 50 का डबल 100, इस सवाल का जो आंसर है वो आएगा 40 परसेंट। दूसरी बात, का किसके साथ था, का था दोस्तों 50 के साथ, तो हमने 50 को कहां लिख दिया, नीचे लिख दिया। चलिए अगला सवाल देखिए, आप खुद कर लीजिएगा। 50 20 का कितना प्रतिशत है, किसके बारे में पूछा है, 50 के बारे में पूछा है, ऊपर लिख दीजिए किसका दोस्तों, 20 का, का किसके साथ है, 20 के साथ, और percentage के लिए 100 से गुणा कर दीजिएगा। मेरे भाई जब हम 20 से इसको कैंसिल करेंगे पांच बार में, तो 50 गुणा 5, इस सवाल का जो अपने को आंसर मिलेगा वो मिलेगा दोस्तों 250 परसेंट। तीसरा सवाल, दोस्तों लिखा हुआ है कि भाई 20 50 से कितना प्रतिशत कम है। दोस्तों अब ध्यान से सुनिएगा, है ना, कम या अधिक की बात करेगा तो क्या करेंगे? कम या अधिक का मतलब होता है दोस्तों अंतर। जब भी दो चीजों के अंतर की बात करें सबसे पहले अंतर को ऊपर लिख दीजिएगा। कम या ज्यादा की बात करें तो सबसे पहले यह देखिएगा कि भाई कौन सी संख्या किससे कितनी कम है या कितनी ज्यादा है, फिर जिसके साथ तुलना होगी वो संख्या नीचे आएगी। कहने का मतलब क्या है, लिखा हुआ है कि भाई 20 50 से कितना प्रतिशत कम है। आप कुछ मत करो, बस ये देखो 50 से कितना कम है। आप बोलेंगे सर 20 जो है वो 50 से कितना कम है। अरे तुलना किसके साथ करनी है, 50 के साथ। नहीं समझ आए तो ये देखिए का और से में से कोई कौन सा शब्द किस संख्या के साथ आया है। आप बोलेंगे सर इसमें से है और से है 50 के साथ, तो इसको नीचे लिख देंगे और percentage के लिए 100 से गुणा कर देंगे, 50 से दो बार में काट देंगे। मेरे भाई इस सवाल का जो आंसर है वो मिलेगा 60%। दोस्तों अगला सवाल, 50 20 से कितना प्रतिशत अधिक है। सबसे पहले ये देखिए अधिक कितना है, तो 50 20 से दोस्तों 30 अधिक है। अब आप देखिए किससे अधिक है, अरे से कहां है गुरुजी, 20 के साथ है। percentage के लिए 100 से गुणा कर देंगे दोस्तों, 20 पंजे 100, 30 गुणा 5, इस सवाल का जो आंसर है वो कितने परसेंट आएगा, 150%। दोस्तों सवाल देखने में बिल्कुल एक जैसे थे, लेकिन पहले का आंसर 40%, दूसरे का आंसर 250%, तीसरे का आंसर 60% और चौथे का आंसर 150 यानी 150%। उम्मीद है आज के बाद इन चीजों को आप गलत नहीं करेंगे। मैं फिर बता देता हूं, जिसके बारे में पूछा जाए वो ऊपर लिखिए, जिससे तुलना, जिससे कंपैरिजन हो उसको नीचे लिखिए, 100 से गुणा कीजिए। नहीं पता चले किससे कंपैरिजन है तो मेरे भाई आप जिन संख्याओं के साथ का और से दिखाई दे उनको नीचे लिख दीजिएगा, 100 से गुणा कर दीजिएगा। अंतर की बात करें, बड़ा है, छोटा है, अधिक है, कम है, ज्यादा है, जब भी ऐसी लैंग्वेज दिखाई दे सबसे पहले दोनों के डिफरेंस को ऊपर लिखिएगा, अंतर को ऊपर लिखिएगा, कितना कम है या कितना ज्यादा है। और जिन संख्याओं के साथ से आ जाए उनको नीचे लिख देना, 100 से गुणा कर देना, काम खत्म हो जाएगा। उम्मीद है आप सीख पाए होंगे। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।